मेरे जीवन का सपना अपने देश में कॉर्परेट लीडर्शिप और अंत्रपनेरोशिप तयार करना मैंने स्टूडेंस पे केस्टेडी डाला था इंडियन एजूकेशन सिस्टम पे आपके पूछा गर एक लाख लाइक देंगे दुबारा विडियो बनाऊगा आपने एक लाख से कहीं ज़्यादा लाइक्स दे दिये मैं वापिस आ गया आज का मेरा टॉपिक है पैशन से प्रॉफिटेबल प्रॉफेशन तक पर पहले ना समझते हैं आज मनें कहीं स्टूडेंट से इस वीडियो के बाद मिला उन से पूछा स्टूडेंट लाइफ में सबसे बड़ी प्रॉबलम है क्या बोले लाक अफ क्लारिटी किदर जाएं क्या काम करें किस करियर में जाएं किस प्रॉफेशन में जाएं कौन सा बिजनस करें लाक अफ क्लारिटी कौन से सबजेक्ट चूज़ करें कौन सा कोर्स करें लाक अफ क किदर जान लगाएं सबसे पहला चीज, हर, हॉबी आपकी प्रोफेशन बन सकती है। हर, स्टेंथ आपकी प्रोफेशन बन सकती है। आप करना क्या चाहते हैं जुनून किस चीज का जुनून सवार एं आपके ओपर उपर sugady किस चीज का। आपको इतिहास रचते कौन है पागल लोग जो पागल हो जाते हैं वो इतिहास रचते हैं कमान वीडियो देखा था आपने इतिहास रचना नहीं है इतिहास रचना भी है इसलिए बुद्धी की बात नहीं आज मैं कर रहा है जुनून की बात कर रहा हूं बुद्धी बात में कमान ज जुनून, क्या काम करने में आपको जुनून है, पैशन वो चीज होती है, जिसके लिए अगर आपको तंका ना दी जाए, तो भी आप करने को तैयारें, जब आप बहुत ज़रा ठके हों, तब भी वो काम करने को मज़े से तैयारें, बहुत नींद आ रहे हो, तब भी काम करन उसके लिए पैसा भी मिलना शालू हो जाएगा आपकी जीविका भी आपको मिलनी शुरू हो जाएगी तो आप क्या कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं बड़ी ग्रोथ आपके पैशन में छुपी है जुनून अगला स्टेप पैशन ढूनने के बाद अब देखिए खाली पैशन देखने से काम नहीं होगा हॉबी आपको सफन नहीं बनाती है केवल पैशन आपको सफन नहीं बनाएगा पैशन को डायरेक्शन दीजिए पैशन को एक शेप दीजिए उसको एक प्रॉब्लम सॉल्विंग पर्पल्स बनाईए क्या आपका पैशन जो आपके अंदर है उससे समाज की कोई प्राब्लम सॉल्व होती है एक बार और क्या जो जिस चीज का आपको जनून है क्या आपके जनून से मार्किट में समाज की कोई बड़ी प्राब्लम सॉल्व होती है क्या कोई आप customer की ऐसी problem solve कर पा रहे हैं जो वो अपने आप नहीं कर पा रहा हो क्या आप market में बड़े छुपे हुए किसी gap को आप solve कर पा रहे है ऐसा एक purpose बनाई है life का धूंड़िए आपके passion से किस प्रकार से market में कोई बड़ी problem solve हो सकती हो ये step number two था अब उसके बाद बड़ा simple इसको एक profitable business में convert करिए यानि कि profit ढूंडने का प्रयास करी जहां से business method बन सके hobby लंबे time चलती नहीं है hobby बच्पन में चलती थी जिंदेगी बड़ चलाना है तो एक profitable sustainable profession बनाना पड़ेगा तो तीसरा point है profitable profession hobby को hobby कितना ना छोड़के एक profitable profession उसमें ढूंडने का प्रयास करें कि क्या आपके इस passion को जिससे आप problem solve कर सकते हैं passion यहाँ है problem वहाँ है come on ध्यान दीजिए passion यहाँ है problem वहाँ है इस passion और problem को जब एक बनाएंगे वहाँ देखिए business का method लगा दीजे जिसमें एक profitable profession भी बन जाए और फिर देखिए पट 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 आपकी growth होगी जिन्दगी में बड़े बड़े उधारन को कहीं देना चाहता हूँ आपको Mark Zuckerberg से शुरू करते हैं Mark Zuckerberg अपने middle school के समय में 6, 7, 8 standard में तब ही से उन्होंने software बनाने शुरू कर दिये थे बड़े passionate थे applications बनाने के लिए Synapse Media Player software उनका high school का project था जब तक वो Harvard में आएं तब तक तो उनको programming prodigy के नाम से जाने जाने लगा बहुत famous हो गए थे FaceMash नाम का पहला बड़ा venture उन्होंने Harvard में शुरू कर दिया था वही FaceMash जो आगे चलके Facebook बना इससे उन्होंने देखिए ये था passion अब है market की problem दुनिया disconnected हुए जा रही थी उन्होंने Facebook से उसको connect किया market की problem solve कर दी जब market की problem solve करने लगे उसको इस तरह से करी कि बहुत traffic आया और जिसके पास जनता है उसकी दुनिया सुनता है अब उन्होंने एड लगानी शुरू कर दी एड लगाई आज इतना बड़ा profitable venture कि दुनिया के सबसे बड़े रईसों में Mark Zuckerberg का नाम आ गया जीवित लोगों में सबसे लंबे समय तक से ज़्यादा अमीर शक्स कैलाई जाने वाले विकती Bill Gates इनका भी बड़ा single-minded जुनून था Coding और Technology के विशह में बचपन से Core Interest इनका 13 साल की उमर में Programming के around हो गया Tic-Tac-Toe नाम का पहला Computer Program लिखा बचपन में Coding, Programming, Technology ये तो था इनका passion ध्यान दीजिए कमान ये था इनका passion और Market की करीश Solve Problem कौन सी problem Windows को लेकर के आए Market की problem को solve किया दुनिया का जीवन आसान कर दिया आज अगर Microsoft नहीं रहा 90% प्रिथवी अच्छानक रुक जाएगी बहुत बड़ा Profitable Profession चालू किया ध्यान दीजिए passion market की problem और साथ में Profitable Profession Simple है जी तीन step देखिए आपने सुना है वो जो हिंदोस्तान में खाना बनाते हैं ना संजीव कपूर सुना है आज उनका भी valuation एक हजार करोड का हो गया छोटे से थे बच्पन में जब उनकी माँ उनकी बहन को खाना बनाना सिखाती थी वो कहते थे मम्मी खाली इसको सिखाओगे मुझको नहीं सिखाओगे पच्पन से उनके मन में चागई क्योंकि देखिए दियान दीजेगा खाना बनाना उनके लिए एक जुनून के जैसा था अच्छा लगता था टेस्ट आफ सक्सेस मिलता था खाना बनाके मदा आ जाता था उनको जान दीजे कम ऑन जुनून जुनून इधर था उनका पैशन देखा उन्होंने मार्केट में एक बड़ी प्रॉबलम के बढ़िया खाना खाने का शौक सबको जो आपको अच्छा लगता है करना उसमें प्रॉफेशन बन जाता है कपिल शर्मा देखते हो ना कपिल शर्मा शो वो कहां से आया चोटा सा बच्चा था जब भी कुछ कोई महले में कोई प्रोग्राम हो लोग उसको स्टेज पे खड़ा उजास करदा देते थे बोल भाई तु कुछ आज बोल के सुना और जब वो कुछ बोलता था लोग ताली मारते थे उसका उत्सा और बढ़ता था अगली बार और अच्छा बोलता था ये जो बतोले बाजी का उसका एक्सपर्टीज था ना उसको उसने प्रोफेशन में कनवर्ट किया देखिए कैसे ये बना उसका पैशन क्या मिरा हाथ देखिए पैशन पैशन यहाँ है मार्केट में प्रॉब्लम यहाँ है मार्केट की प्रॉब्लम क्या है स्ट्रेस, एंग्जाइटी, डिप्रेशन, टेंशन इतने परिशान दुनिया उनको हसा दो आपको याद रखेगी जिन्देगी भर और वोई किया कपिल शर्मा जी ने सबको हसाया इतना हसाया ग्रेट लाफ्टर इंडियन चैलेंज शो पहली बार वहां से 10 लाख रुपे जीते थे कभी दुबारा मोड़के नहीं देखा ध्यान दीजे तीन स्टेप बताएं मैंने आपको पहले क्या करिए पैशन ढूंडिये जो इधर है उसके बार ढूंडिये प्रॉब्लम जो इधर है उसको बिजनस मेथड में कनवर्ट कर दिये ताकि प्रॉफिटेबल प्रॉफेशन बन जाए गुजरात के बड़े व्यापारी करसन भाई पटेल उनका केमिस्टरी में था बड़ा पैशन उन्होंने बीस्सी किया किस साल की उमर में लैब टेक्निशन की नौकरी लगी लेकिन शाम के समय में ध्यान दीजिए याद है आपको मने क्या बताया था पैशन वो चीज़ है जो बिना तन्खा के लिए भी आप करने लग जाते है शाम के समय में अपने घर में बैठके क्योंकि केमिस्टरी इनका पैशन था एक डिटर्जन बना डाला एक डिटर्जन बना डाला तो इसको खुद घर में यूज़ करने लगे पडोसियों को भी देने लगे अभी तक क्या था खाली पैशन होबी खाली होबी से कुछ नहीं होता देखा मार्केट में प्रॉबलम क्या है डिटर्जन बड़ दूज सी सफेदी चा गया है पूरे देश के अंदर सिंपल है मैं बिजनसमेन की उधारण भी दे रहा हूं अगला उधारण है दिलीप चा बढ़िया दिलीप चा बढ़िया बच्पन से ही अजीब से विखती थे कार में खाते थे, कार में शोते थे, कार में नहाते थे, कार में पीते थे, कार में जीते थे सब कुछ कार के लिए करते थे, कार, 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 पैशन था जुनून, भूल गए कि आप, जुनून, किस चीज का पैशन है आप में ढून दिये और उस passion को देखा market में problem क्या है लोगों को खुबसूरत गाड़िया चाहिए और बड़े branch जब हजारों की तादात में गाड़िया बनाते इतनी खुबसूरत बना नहीं पाते लोगों की इस इच्छा को इस problem को solve करने के लिए उन्होंने चालू किया DC दिलिप चाबड़िया designer cars कुछ भी दे दो ऐसा बना देंगे के आपकी आँख चौक जाएगी बुद्धी चकरा जाएगी उनकी खुबसूरत गाड़िया देख करके ऐसा जीते थे वो गाड़ियों को यह जनून था और आज इतना बड़ा ब्रैंड बन गे है दिलिप चाबड़िया के जिसको गाड़ियों का शौक हो वो दिलिप चाबड़िया को ना जानता हो संबब नहीं है मैंने आपको तीन स्टेप्स बताए ध्यान दीजिए ढूंडिये आपका जुनून क्या है जुनून क्या है जुनून ये मार्केट में कौनसी प्रॉब्लम आपका जुनून सॉल्व कर सकता है और उसको प्रॉफिटेबल प्रोफेशन में बनाने के लिए अब प्लैन अफ एक्शन बना ले सिंपल आजकल तो वैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स भी मेरे लीडर्शिप फ़नल में आने लगे हैं लेकिन ये स्टूडेंट्स के लिए मैंने वीडियो बनाए है इसली क्योंकि कल पिछली दफ़ा आपने बहुत लाइक्स दीए क्या आप चाहते हैं स्टूडेंट्स अपना क्लारिट्टी के साथ में कॉर्परेट लीडर्शिप पांतर प्रपने लिडर्शिप बिल्ड कर सके हैं अगर आप चाहते हैं मैं और वीडियो बनाओं पिछले लाइक्स का भी रिकॉर्ड तोड़ दीजिए पिछली बार सवाल आग के नदी को और रिकॉर्ड तोड़ के और लाइक्स दीजिए पता चलता रहेगा कि स्टूडेंट्स के लिए मुझे और वीडियो बनाने हैं मैं जरूर बनाओंगा आपके लिए अगर किसी स्टूडेंट को क्लारिटी नहीं है क्लारिटी नहीं है यह आपस में ग्रूप्स में शेयर करिये इन वाटसाप वीडियो को इनको डाउनलोड करके शेयर करिये हो सकता है उनके जियों में उनकी मदद हो जाए और मेरा आज का प्रशन है आज के समय में स्टूडेंट की सबसे बड़ी समस्या क्या है एक बार और एक बार आज के समय में स्टूडेंट की सबसे बड़ी समस्या क्या है आप लिखिए और मैं उस पे वीडियो बनाऊँगा और एक दूसरे के प्रशन झाल झाल